प्रस्तु थे चारक के नीती के आधुनिक रूपांतरण की एक और वीडियो चारक के नीती को अच्छी तरह समझने के लिए वीडियो को अंततक देखना आबश्यक है क्योंकि अधूरा ग्यान सदैब घातक होता है दोस्तों चारक के नीती में पुरुषों के लिए कुछ ऐसी बातें बताई गई हैं जो हमेशा उन्हें दुख देती हैं दोस्तों जिन लोगों के साथ ये बाते होती हैं वो जीवन में निराश हो सकते हैं तो आये दोस्तों ऐसी कौन सी बाते हैं चलिए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से आचारे चारक की जी कहते हैं उम्र और पद में छोटे इंसान से अपमान दोस्तों आम तोर पर किसी बड़े ब्यक्ती दोरा कही गई अपमान जनक बाते तो सहन हो सकती है लेकिन उमर और पद में छोटे इंसाम दोरा कही गई अपमान जनक बातें सहन कर पाना बहुत मुश्किल होता है दोस्तों किसी भी पुरुस के लिए ये बातें दुख देने बाली होती है और पुरुसों के लिए मान सम्मान का महत तो काफी अधिक होता है अगली बात आचारे चारक की जी कहते हैं पतनी के साथ बहुत लड़ाई जगडा दोस्तों पती पतनी के बीच छोटे छोटे लड़ाई जगडे होना आम बात है लेकिन घर में कुछ जादा ही कलह होने लगे तो जीवन नरक के समान लगने लगता है पती पतनी को एक दूसरे की इच्छाओं का ध्यान रखना चाहिए साथ ही कलह की इस्तिती ना बने इसके लिए भी अपने इस्तर पर प्रयास करते रहना चाहिए अगली चीज आचारे चारक की जी कहते हैं असंतुलित भोजन दोस्तों जो लोग खान पान में साबधानी नहीं रखते वो लंबे समय तक स्वस्थ और सुखी नहीं रह सकते लंबे समय तक स्वस्थ रहने के लिए असंतुलित भोजन से बचना चाहिए असंतुलित भोजन यानि ऐसा खाना जिसे पचाने में पाचन तंत्र को अधिक समय लगता है अधिक मसालेदार खाना अधिक तेल गी और मांसा हार आधि से बचें और संतुलित आहार लें संतुलित भोजन यानि हरी सबजियां दोध से बने पकबान और रोटी अगली बात आचारे चारक की जी कहते हैं बुद्धी हीन संतान दोस्तों यदि किसी इंसान की संतान बुद्धी हीन यानि मूर्ख है तो ये बात हमेशा दुख देती है संतान यदि समस्दार होती है तो माता पिता दोनों को हमेशा सुख मिलता है मूर्ख संतान हर रोज कुछ ना कुछ गलत काम करेगी और उसकी बज़े से माता-पिता को परिशानिया होंगी संतान को संसकारी और समस्दार बनाने के लिए माता-पिता को बचपन से ही उसकी देखभाल करनी चाहिए अगली बात आचारे चारक के जी कहते हैं बीमारी दोस्तों एक पुरानी सी कहाबत है पहला सुख निरोगी काया यानि सबसे पहला सुख होता है स्वस्थ सरीर यदि शरीर स्वस्थ रहेगा तो हम जीवन का भरपूर आनंद ले सकते हैं यदि कोई गंभीर बीमारी हो गई है तो उससे कई प्रकार की परेशानियां होती है और बीमारी का जब तक उपचार नहीं हो जाता इंसान हमेशा दुखी ही रहता है अगली चीज आचारे चारक के जी कहते हैं धन का अभाव दोस्तों सुख सुविधाओं की बहुत सी ऐसी चीजे होती है जो सिर्फ धन से ही प्राप्त की जा सकती है धन अभाव से घर परिवार में कई बार अशान्ती फैल जाती है घर के सभी सदस्यों को सुख देने के लिए धन की आवश्यक्ता रहती है भावतिक सुखों को पाने के लिए इंसान मेहनत करता है लेकिन उची धन प्राप्त नहीं कर पाता तो वो दुखी रहता है यदि धन की कमी हो तो इंसान को दुखी नहीं होना चाहिए जो चीजे हमारे पास हैं उनसे ही संतोस कर लेना चाहिए और दोस्तों मेहनत करते रहेंगे तो धीरे-धीरे धन की कमी भी दूर हो सकती है दोस्तों अगली एगनीती में आचारे चारकी जी कहते है इस तरीका हिरदे पूर नहीं है वो बटा हुआ है जब वो एक आदमी से बात करती है तो दूसरे की और वासना से देखती है और मन में तीसरे को चाहती है चारकी जी कहते हैं ऐसा यहां कौन है जिसे दौलत पाने के बाद मस्ती नहीं आई और क्या कोई बेलगाम आदमी अपने संकटों पर रोक लगा पाया इस दुनिया में किस आदमी को औरत ने कबजे में नहीं किया किस के ऊपर राजा की हरदम महरवानी रही किस के ऊपर समय के प्रोकोप नहीं हुए और किस भिखारी को यहां शोहरत मिली और किस आदमी ने दुष्ट के दुरगुर पाकर सुख प्राप्त किये चालक के जी कहते हैं बैक्ति को महत्वा उसके गुर परदान करते हैं वो जिन पदों पर काम करता है सिर्फ उससे कुछ नहीं होता दोस्तों किया आप एक कववे को गरूर कहेंगे यदि वो एक उची इमारत की छट पर जाकर बैठता है जो बैक्ति गुरों से रहित है लेकि कि एक विभेक संपन इंसान अपने अच्छे गुरों का परिचे देता है तो उसके गुरों को आभा के रत्न जैसी माननेता मिलती है एक ऐसा रत्न जो प्रज्जलित है और सोने के अलंकार में मढ़ने पर और भी अधिक चमकता है वो इंसान जो सर्ब गुर संपन है अपने बो दौलत नहीं चाहिए जिसके लिए कठोर यातना सहनी पड़े या सदाचार का त्याग करना पड़े या अपने शत्रू की चापलूसी करनी पड़े जो अपनी दौलत पकबान और आउरतें भोक कर संतुष्ट नहीं हुए ऐसे बहुत से लोग पहले ही मर चुके हैं अभी पुन्य कभी भी नश्ट नहीं होता चारक की जी कहते हैं घास का तिनका हलका है कपास उससे भी हलका है भिखारी तो अनंत गुना हलका है फिर हबा का जोका उसे उड़ा के क्यों नहीं ले जाता क्यूंकि वो डरता है कहीं वो भीक ना मांग ले चारक की जी कहते हैं दूसरों के सुपुर्द कर दी है वो जरूरत आने पर ग्यान या दौलत कुछ भी इस्तमाल नहीं कर सकता तो दोस्तों ये थे आचारे चारक के दोरा बताए गए कुछ बेहद अन्मोल विचार जो मैंने आपके साथ शेयर किये आई होप आपको मेरा ये प्रियास अच्छा लगा होगा दोस्तों इस वीडियो से आपने क्या सीखा आपको क्या समझ आया हमें कमेंट में जरूर बताएं और दोस्तों इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे इस प्रियास का हिस्सा बनिए दोस्तों मैं मिलूंगा आपसे कैसी मोटिव लाइफ चेंजिंग वीडियो के साथ तब तक